इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट Word में हम हेडर एंड footer कैसे इंसर्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि हेडर एंड footer होता क्या है। हेडर जो है वो आपके पेज का टॉप मार्जिन होता है और footer जो होता है वो आपके पेज का बॉटम मार्जिन होता है। अब मार्जिन क्या होता है इस चीज़ को समझने के लिए यहाँ पे मैं माइक्रोसॉफ्ट Word को ओपन कर लेता हूँ और इसका ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट मेरे सामने है। ये जो पेज आपको नज़र आ रहा है इसका जो टॉप का एरिया आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये जो टॉप एरिया है ये कहलाता है इसका टॉप मार्जिन, और यहाँ पे जो आपको बॉटम एरिया नज़र आ रहा है ये कहलाता है इसका बॉटम मार्जिन। और यहाँ पे आप क्या करते हैं कि अपने हेडर एंड footer में यूजफुल इंफॉर्मेशन जो कि इस डॉक्यूमेंट के मुतालिक होती है और उसके अंदर कुछ ऐसा मटेरियल होता है जो आप चाहते हैं कि वो आपके डॉक्यूमेंट के हर पेज पे डिस्प्ले हो, वो आप हेडर एंड footer में इंसर्ट करते हैं। इसे हेडर एंड footer कहा जाता है। जैसे आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे पास जब भी हम किसी डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाते हैं तो जिस पेज पे वो हमें मेडिसिन लिख के देते हैं तो उनके बिल्कुल टॉप पे आपको उस डॉक्टर की बेसिक इंफॉर्मेशन लिखी हुई होती है, उस डॉक्टर का नाम, हॉस्पिटल का नेम और उसका फ़ोन नंबर। इसी तरह जब आप किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं तो उसका जो एडमिशन फॉर्म होता है उसके भी टॉप पर उस यूनिवर्सिटी या उस एकेडमी या उस स्कूल की बेसिक इंफॉर्मेशन टॉप पे लिखी हुई होती है, जिसमें उस एकेडमी का लोगो, उसका नाम, फ़ोन नंबर मौजूद होता है। तो ये दरअसल किया जाता है हेडर और footer के ज़रिए। और अक्सर आपने देखा होगा कि माइक्रोसॉफ्ट Word में हमारे पास जितने भी पेजेस होते हैं उनमें पेज नंबर शो हो रहा होता है कि ये पेज वन है, ये पेज टू है, ये पेज थ्री है। ये किया जाता है footer से। Footer में हम क्या करते हैं, पेज नंबर ऐड कर देते हैं। तो हमें अभी थोड़ा बहुत आइडिया हो चुका है कि हेडर एंड footer होता क्या है। अब हम इस चीज़ के ऊपर बात करते हैं कि इसको डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कैसे करना है। आप जिस वक्त आपने अपना ब्लैंक डॉक्यूमेंट तैयार किया है, आपने इसके बिल्कुल टॉप पे डबल क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो इसका हेडर और footer सेक्शन ओपन हो जाएगा। और जैसे ही इसका header and footer section open होगा, यहाँ पे आप क्या कर सकेंगे, आप इसका पूरा एक डिज़ाइन तैयार कर सकेंगे। ये आपके पास हेडर एंड footer पूरा एक सेक्शन ओपन हो चुका है और ये इसका डिज़ाइन आपके सामने है। इस डिज़ाइन का इस्तेमाल करते हुए आप यहाँ पे बेहतरीन किस्म का हेडर और footer डिज़ाइन कर सकते हैं। अब इसका जो डिज़ाइन सेक्शन है इसके अंदर टोटल पांच हिस्से हैं। पहला हिस्सा जो है वो हेडर एंड footer के बारे में है, दूसरा हिस्सा इंसर्ट के बारे में, यानी अगर आप यहाँ पे कोई चीज़ इंसर्ट करना चाहते हैं। तीसरा जो है वो नेविगेशन के बारे में है। चौथा जो है आपके सामने यहाँ पे पोजीशन आप इसकी सेट कर सकते हैं। ये देखें 0.5 इंचेस जो है ये टॉप इसका डिस्टेंस है, आप इसको कम करना चाहें तो कम भी कर सकते हैं। और आखिर में आप पूरा डिज़ाइन अपना करने के बाद आप अपने इस हेडर एंड footer section को क्लोज कर देंगे।
तो हम स्टार्ट करते हैं हेडर एंड footer से। अब हेडर एंड footer का जो इस सेक्शन है, ये जो ग्रुप है, इसके अंदर जो पहला ऑप्शन आपको नजर आ रहा है इसके ऊपर बात करते हैं, ये है हेडर। यहाँ पे आपको कुछ ऑलरेडी बने बनाए हेडर्स मौजूद हैं जिनके नाम यहाँ पे मौजूद हैं, जैसे कि blank header, blank three columns header, Austin header, bandit, facet, और ये डिफरेंट हेडर्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। इसमें से कोई एक सेलेक्ट करके आप अपनी मर्जी का हेडर बना सकते हैं। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ये है कि आपसे ये कहा जा सकता है कि ये एक ख़ास डॉक्यूमेंट है और इसके अंदर आपने फॉर एग्जांपल ये रेट्रोस्पेक्ट हेडर ऐड करना है, तो आप यहाँ पे जाएंगे हेडर एंड footer सेक्शन में और हेडर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सर्च करेंगे रेट्रोस्पेक्ट हेडर, तो ये हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। ये देखें, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा तो देखें ये हेडर अब ऐड हो जाएगा। और यहाँ पे आप फॉर एग्जांपल कि कोई एक बुक लिख रहे हैं, उस बुक का आप टाइटल यहाँ पे ऐड कर दें कि मैं Computer Science के बारे में एक किताब लिख रहा हूँ, तो ये हर जो मेरी, अ, पेज होगा मेरी बुक का, उसके टॉप पर ये लिखा हुआ आएगा। और यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं आज की डेट, और ये आपने यहाँ पे डेट ऐड कर दी। और यहाँ से चाहें तो आप डेट चेंज भी कर सकते हैं। तो ये एक फॉर्मेट है जो कि ऑलरेडी बना बना है, आपको डिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं रही। और यहाँ पे जब मैं क्लिक करूँगा क्लोज हेडर एंड footer के ऊपर, तो देखिए ये अब आपका हेडर है। अब आप यहाँ पे अपना जो कुछ भी टाइप करते हैं, जो भी आप डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, उसके बाद जब आप नेक्स्ट पेज पे जाते हैं, जैसे देखिए अब यहाँ पे मैं नेक्स्ट पेज पे जब जाऊँगा तो नेक्स्ट पेज पे भी ये हेडर खुद ब खुद यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं इसके ऊपर वापस डबल क्लिक करता हूँ और इसको हम यहाँ पे, आ, डिलीट कर देते हैं। इसको मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। अब आप यहाँ पे फिर से एक डिफरेंट हेडर डा-, डालना चाहें तो डाल सकते हैं। इसके अलावा आपके पास कुछ और हेडर्स भी हैं जो कि ऑफिस डॉट कॉम के ज़रिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एडिट हेडर पे आएंगे तो आप अपने हेडर को एडिट कर सकते हैं, रिमूव पे आएंगे तो आप अपने हेडर को रिमूव कर सकते हैं। तो अब आपने अपने हेडर को यहाँ से रिमूव कर दिया। इसी तरह footer सेक्शन में भी आए तो सेम footer सेक्शन में भी हमारे पास ऑलरेडी कुछ बने बनाए फुटर्स मौजूद हैं। जैसे कि आप देखें कि यहाँ पे मैं ये एक footer सेलेक्ट करता हूँ तो ये मेरा यहाँ पे पेज को डिस्प्ले करेगा। अब देखिए यहाँ पे मैंने हेडर एंड footer को क्लोज कर दिया, footer में आ रहा है पेज वन और ये मेरे पास आ रहा है पेज टू।
तो इस तरह से आपने यहाँ पे footer ऐड कर दिया। अब हमने बेसिक सीख लिए हैं कि हेडर एंड footer add कैसे किया जाता है। अब मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ। अब आपने इस पर डिज़ाइन करना सीखना है। जैसे आपसे कहा जाए कि आपने अगर इसमें डेट एंड टाइम ऐड करना हो किसी भी एक फॉर्मेट में, वो आप ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये आज की डेट यहाँ पे आ गई, ये इसमें मंथ आ रहा है और साल आ रहा है। इसी तरह अगर आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट की इंफॉर्मेशन डाल, डालना चाहते हैं कि इसका ऑथर कौन है, इसका फाइल नेम क्या है, फाइल पाथ क्या है, डॉक्यूमेंट टाइटल क्या है, और इसके अंदर और जितनी भी डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमने इससे पहले एक वीडियो में डिस्कस की थी वो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, वो आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी खुद से एक फील्ड ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। तो जैसे मैं ऑथर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे जो डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज से जो ऑथर होगा वो मेरे हेडर में यहाँ पे शो होगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपके पास एक और ऑप्शन होता है क्विक पार्ट्स का। क्विक पार्ट्स में आपके पास ऑलरेडी कुछ टेक्स्ट होते हैं जो कि आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर भी डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी, फील्ड और इसके साथ साथ यहाँ पे आपके पास कुछ पहले से कुछ ऐसे बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं जो कि आप ऐड कर सकते हैं, जिससे आपका डॉक्यूमेंट जो है वो ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे सकता है। और अगर आप कोई पिक्चर ऐड करना चाहते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, कोई लोगो ऐड करना चाहते हैं, वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और वो भी आपको यहाँ से हासिल हो सकता है। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने ये एक पिक्चर ऐड कर दी है और इस पिक्चर के बाद यहाँ पे ये जो मेरा हेडर है, ये हर पिक्चर जो है ये हर हेडर के साथ आपको दिखाई दे रही है। और उसके बाद ये हमने हेडर एंड footer को सीख लिया है। अब नेविगेशन की बात करें तो आप पूरे डॉक्यूमेंट में किसी एक ख़ास footer तक पहुंचना चाहते हैं या किसी एक ख़ास एक पेज तक पहुंचना चाहते हैं, उसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और ये आपको footer की तरफ लेके जाएगा। गो टू हेडर पे जाएंगे तो ये आपको हेडर की तरफ लेके जाएगा। और यहाँ से आप नेक्स्ट हेडर की तरफ जाना चाहें तो नेक्स्ट हेडर की तरफ मूव कर देगा, नेक्स्ट footer की तरफ जाना चाहे तो नेक्स्ट footer की तरफ मूव कर देगा। तो हमें एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है हेडर, footer, इंसर्ट और नेविगेशन की। अब यहाँ पे बात करते हैं ऑप्शंस की। ऑप्शन में हमारे पास एक और ऑप्शन होता है कि मैं चाहता हूँ कि मेरा जो पहला पेज है उसका जो हेडर है वो डिफरेंट हो। उसके लिए मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। तो जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरे फर्स्ट पेज का हेडर डिफरेंट होगा और जो मेरे रिमेनिंग पेजेस हैं उनका हेडर जो होगा वो पहले वाला होगा जो कि मैंने रखा होगा। इसी तरह अगर आप क्लिक करते हैं different odd and even pages के ऊपर तो आप दो हेडर्स यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ऑड पेजेस के लिए डिफरेंट हेडर हो सकता है और इवन पेजेस के लिए डिफरेंट हेडर हो सकता है। और उसके बाद हम पोजीशन पे आ जाते हैं। ये मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे आप अपनी हेडर एंड footer की लेंथ को इंक्रीज या कम कर सकते हैं। देखें और आखिर में हम बात करते हैं यहाँ पे क्लोज हेडर एंड footer की। इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो हेडर एंड footer सेक्शन मेरा क्लोज हो जाएगा। तो ये हमने सीखा है इंसर्ट हेडर एंड footer का। उसके बाद आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा, जब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे वहाँ पे आपसे कहा जाएगा कि आपने ये हेडर एंड footer बनाना है, तो वो आपने इस ऑप्शन का इस्तेमाल करते हुए वो आप कर सकेंगे। और इसके अलावा आप इंसर्ट पे क्लिक करके यहाँ से भी आप हेडर एंड footer को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपने हेडर ऐड करना है तो आप इंसर्ट पे क्लिक करके भी जा सकते हैं, या footer, या अगर आपने पेज नंबर ऐड करना है वो भी आप यहाँ से करके जा सकते हैं। और उसके लिए आपको डिफरेंट टेम्पलेट्स यहाँ पे ऑलरेडी दिए हुए हैं कि आप किस टेम्पलेट में पेज नंबर ऐड करना चाहते हैं। और इसके अलावा अगर आप पेज नंबर रिमूव करना चाहते हैं तो पेज नंबर आप रिमूव भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने बहुत ही बेसिक अंडरस्टैंडिंग सीखी है कि माइक्रोसॉफ्ट Word में हेडर एंड footer होता क्या है, उसको ऐड करने का, एडिट करने का क्या तरीका होता है। अब आपने क्या करना है कि इसी इंफॉर्मेशन को सामने रखते हुए हेडर एंड footer की माइक्रोसॉफ्ट Word पे प्रैक्टिस करनी है और डिफरेंट ऐसे डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं जिसमें हेडर एंड footer का इस्तेमाल होता है।